भारत को संतों, महात्माओं, मनीषियों और महापुरुषों की भूमि होने का गौरव प्राप्त है। संतों और महापुरुषों ने हमेशा समाज को जागृत करने का काम किया है। संत शिरोमणि रविदास जी भक्तिकाल के महान संत थे। सहज और सरल भाव से परमात्मा को कैसे पाया जा सकता है, यह संत रविदास जी ने साबित करके दिखाया। उन्होंने जाति पाति का भेदभाव त्याग कर अपने भजनों से समाज को एक नई राह दिखाई। संत रविदास भारतीय जनमानस में सदियों से रचे बसे हैं। उन्होंने भक्ति भाव के साथ जो करुणा और प्रेम का संदेश दिया, वह हमारे समाज के लिए प्रेरणा देने वाला है। महान संत रविदास जी के जीवन पर सुरुचि प्रकाशन ने एक छोटी पुस्तक प्रकाशित की है। संत रविदास नाम से प्रकाशित इस पुस्तक में उनका जीवन चक्र, उनके संदेश, उनकी रचनाओं एवं उनके द्वारा किए गए समाज उपयोगी कार्यों का विवरण है। संत रविदास भक्तिकाल के महान संत स्वामी रामानंद के शिष्य थे। स्वामी रामानंद जी ने उनके बारे में कहा था कि रविदास जात पात से ऊपर उठकर ईश्वर की भक्ति का संदेश समाज में प्रवाहित करेंगे। संत रविदास के अंदर आध्यात्मिकता, संस्कार और भक्ति का भाव देखकर स्वामी रामानंद जी ने उन्हें प्रभु श्री राम के भजन रचने का आदेश दिया था। अपने गुरुदेव के आदेश के बाद वह प्रभु श्री राम के भजनों की रचना में रम गए। संत रविदास जी ने अपने समकालीन विद्वानों की आलोचनाओं को कभी बुरा नहीं माना, बल्कि अपने कार्यों से उन्हें उत्तर दिया। उनके जीवन के साथ अनेक चमत्कारी घटनाएं जुड़ी हुई हैं। संत रविदास जी के साथ मन चंगा तो कटौती में गंगा कहावत सदियों से जुड़ी हुई है। कहते हैं कि वे इतने सिद्ध पुरुष थे कि कटौती के पानी को गंगा मां का जल समझकर गंगा मां से कुछ भी मांग लेते थे। संत रविदास जी के समय में सदना पीर नामक एक मुस्लिम विद्वान थे, जो धर्मांतरण कराते थे। मगर जब उनका शास्त्रार्थ संत रविदास जी से हुआ तो उनके तर्कों के समक्ष सदना पीर कोई उत्तर नहीं दे पाए। सदना पीर ने सनातन धर्म को श्रेष्ठ मानते हुए संत रविदास के समक्ष हिंदू धर्म स्वीकार कर लिया, जिसके बाद रविदास जी ने उनका नाम रामदास रखा। मुस्लिम आक्रांता सिकंदर लोदी ने संत रविदास जी को दिल्ली बुलाया और उन्हें वैदिक धर्म त्याग कर इस्लाम स्वीकार करने को कहा, मगर संत रविदास ने हिंदू धर्म का त्याग करने से इनकार कर दिया। सिकंदर लोदी ने उन्हें गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया और उन पर अनेक अत्याचार किए। जेल में संत रविदास को भगवान श्री कृष्ण ने दर्शन देकर उनकी रक्षा की।
उनके चमत्कार देखकर सिकंदर लोदी ने उनसे क्षमा मांगी। चित्तौड़ की महारानी मीराबाई ने भी संत रविदास जी के भजनों से प्रेरणा लेकर उन्हें अपना गुरु मानकर उनसे संन्यास की दीक्षा ली थी। अपने जीवन काल में संत रविदास की कीर्ति दूर दूर तक फैली थी। गुरु नानक देव जी ने भी संत रविदास जी के भजनों को गाया था, जिसके बाद आज तक पंजाब के मंदिरों और गुरुद्वारों में संत रविदास के भजन भक्ति भाव के साथ गाए जाते हैं। रामचरित्र मानस की रचना करने वाले गोस्वामी तुलसीदास जी की भी भेंट रविदास जी से हुई थी। उनसे मिलने के बाद तुलसीदास जी ने लिखा कि संत रविदास जी के आलिंगन से मुझे लगा, मानो मुझे प्रभु श्री राम मिल गए। संत शिरोमणि रविदास जी ने ज्ञान, प्रेम, भक्ति, त्याग, आध्यात्म, उदारता और भजनों की जो अमृत धारा प्रवाहित की, उससे सारा समाज धन्य हो उठा। संत रविदास जी के संदेशों और उनकी प्रमुख रचनाओं को इस पुस्तक में समाहित किया गया है। रविदास जी के बारे में अध्ययन करने के लिए सुरुचि प्रकाशन की इस पुस्तक को अवश्य पढ़ें।